भारत माता की वंदे वंदे क्या अद्बुत ना जा रहा है अभी दो महीने बाद गुजरात में चुनाव होने वाले हैं और एक पॉलिटिकल पार्टी लोगों के साथ बैठ के चर्चा कर रही है कि हम स्कूल कैसे सुधारेंगे शिक्षा कैसे सुधारेंगे मैं समझता हूँ कि भारत की आजाद भारत के 75 साल में आज तक कभी ऐसा नहीं हुआ होगा कि चुनाव के पहले कोई पॉलिटिकल पार्टी आके जनता के साथ ये चर्चा करें कि स्कूल कैसे सुधारेंगे कि बच्चों का भविष्य कैसे बनाएंगे अभी तो मौका एक दूसरे को गाली देने का आम आदमी पार्टी कॉंग्रेस को गाली दे कॉंग्रेस बीजेपी को गाली दे बीजेपी आम आदमी पार्टी को हम लोग इन सारी चीजों से अलग हैं हमें राजनीती नहीं आती क करने मैं बार बार ये बोलता हूं गाली गलोज उनके जिम्में राजनीती उनके जिम्में मिर को स्कूल बनाने आते हैं स्कूल बनवाने हैं तो मिर से बना लो मिर को बुला लो मैं आपके बच्चों को रोजगार दे सकता हूं रोजगार चाहिए तो मुझे बुला लो राज में देखने को मिला है कि किसानों के साथ समवाद हो रहा है टीचर्स के साथ समवाद हो रहा है पेरेंट्स के साथ समवाद हो रहा है पहली बार ऐसे हो रहा है और गुजरात के अंदर शिक्षा पे बडोदा में ये पहला समवाद हो रहा है लेकिन मुझे दुख के साथ ये कह पढ़ रहा है कि इस समवाद का जब हमने एलान किया कि हम शिक्षा पे समवाद करेंगे वदोधरा में पिछले चार-पांच दिन में 13 जगे हम लोगों ने बुकिंग करने की कोशिश की कि दिली से केजरिवाल जी आ रहे हैं हमारी टीम ने बुकिंग की पेरेंट्स के टीचर के साथ समवाद करेंगे इन्होंने हमने एक जगे बुक की इन्होंने उसके मालिक को फोन करके धंका दिया खबरदार जो केजरिवाल जी के लिए बुकिंग दी दूसरी जगे बुकिंग की उसको भी खबरदार तेरा जगे कैंसल की चौदवी जगे मैं नमनीत काका को प्रणाम करता हूँ बहुत-बहुत वो सामने उदर बैठे हैं आपका बहुत-बहुत शुक्रिया इस देश के अंदर नमनीत काका जैसे लोग हैं उन्होंने हमें हाल दिया और उन तेरा लोगोंने हमें आशिरवात दिया जब उन से बात की वो तेरा लोग खुब गालियां दे रहे हैं उनकी पार्टी को बोले इस तरह से धंकी देना ठीक नहीं है बोले हम आपके साथ हैं लेकिन हिम्मत हिम्मत नहीं और ये बहुत तंग करते हैं लोगों को तो आज उन तेरा लोगों का आशिरवाद है समवाद नहीं होगा सख्षाप समवाद भी होगा स्कूल भी अब गुजरात के ठीक होंगे प्राइविट स्कूल भी ठीक होंगे सरकारी स्कूल भी ठीक होंगे बच्चों का भवश्य की बनेगा ये रोक सके तो रोक लें midnight पिछले साथ आठ साल में दिल्ली में हमने बहुत काम किये लेकिन अगर कोई पूछे तो एक काम जिससे सबसे ज़्यादा मुझे संतुष्टी मिलती है और मुझे लगता है कि मरने के बाद जब मैं ऊपर जाओंगा और भगवान मुझसे पूछेगा कि तुने प्रिथवी प सबसे बड़ा पुन्य का काम हम लोगों ने यही किया कि बच्चों के स्कूल ठीक कर दिया बच्चों का भविश्य बना दिया हम लोगों होना संतुष्टी होती है जब मरेंगे तो लगेगा कि हमारी जिन्दगी कुछ काम आई इस पृथवी के उपर जब हमारी सरकार बनी दिल्ली में वहां भी यही हालत थी जो अभी मैं सारे प्रश्ण में ने लिखे हैं एक एक प्रश्ण का जवाब दूगा यही हालत थी जो आज गुजरात के अंदर है दो तरह का सिस्टम था एक गरीबों के लिए एक अमीरों के लिए अमीर भी ने कौँगा जिसके पास भी थोड़ा सा पैसा होता था कई लोग तो अपना पेट काटके एक टाइम की रोटी कम काते थे अपने बच्चों को प्राइवेट स्कूल में भेजते थे कि प्राइवेट स्कूल में पढ़ाई कर लेगा तो थोड़ा कुछ बन जाएगा बढ़ाओ के सरकारी स्कूलों की इतनी बुरी हालत थी बच्चे फेल होते थे पढ़ाई होती नहीं थी टीचर आते नहीं थे बहुत बुरा हाल था सरकारी स्कूलों का लेकिन गरीब बिचारा कहां जाएगा गरीब आदमी मजबूरी में अपने बच्चों को सरकारी स्कूल में बेजता था और फिर जब देखता था पढ़ाई नहीं हो रही तो थोड़े दिन में वो ड्रॉप आउट कहते हैं न बच्चों को निकाल लेता था सोचता था थोड़ा सा दुकान पे मेरे साथ लगेगा मेरे साथ काम करेगा पैसे कमाईगा स्कूल में तो पढ़ाई नहीं ओरी प्राइवेट स्कूल वाले भी खुश नहीं थे अनाप शनाप फीस जो मरजी फीस बढ़ा देते हैं लूट मचा रखी थी कई प्राइवेट स्कूल वालोंने, कभी लाइब्रेरी फीस, पिकनिक फीस, भलाना फीस, डिमका फीस, डवलप्मेंट फीस, ये फीस, वो फीस, एक बिचारा, कई लोग ऐसे जानता हूं मैं, जिन लोगोंने तंग आके अपने बच्चों को प्राइव स्कूलों को हमने इतना शानदार बना दिया, इतना शानदार बना दिया, आप लोगोंने तस्वीरें देखी होगी सरकारी स्कूलों की, दिल्ली के सरकारी, और सारे स्कूल मिर को भी, एक आदमी मिला मुझसे पूछ रहा था, क्याते हैं सर, सारे ऐसे हो गए हम, सोशल मीड आपे देखते हैं कि बहुत शांदार सरकारी स्कूल हैं, सारे हो गए कि कुछ हुए हैं, मैंने का सारे सरकारी स्कूल ऐसे हो गए, पर दिल्ली में MCD के स्कूल हैं, नगर निगम के वो बीजेपी के पास है, वो बहुत खराब हैं, MCD के चुनाव होने वाले हैं, अब इस बार दिल्ली की जनता हमें वोट देगी, MCD के प्राइमरी स्कूल भी सुधारेंगे, लेकिन दिल्ली सरकार के जितने स्कूल हैं, सारे शांदार हो गए, इसका सबसे मैं अगर कहूं, खड़ा हो कि सारे स्कूल अच्छे हो गए, आप कह होगे कि एजरेवल अपनी बढ़ाई कर रहा है, चार लाख बच्चों ने अपने नाम प्राइवेट स्कूल से कटवा के सरकारी स्कूल में भरती कराए हैं, चार लाख बच्चों ने, प्राइवेट स्कूल से अपना नाम कटा के सरकारी स्कूल में, और बड़े अमीर आया है, साथ आठ बच्चों ने हाथ खड़ा किया, मैंने एक बच्चे से पूछा कौन से स्कूल में पढ़ते थे, कौन से प्राइवेट स्कूल में पढ़ते थे, कहता है सेंट कॉलंबस, सेंट कॉलंबस दिल्ली का सबसे बड़ा प्राइवेट स्कूल है, लाइन लगी आज कल मैं अभी अभी एक बड़ी मीटिंग की थी 1200 बच्चे हमारी बारवी क्लास के 1100 बच्चों ने नीट के और IAT के पेपर पास करें है 1100 बच्चों ने मैं IAT से हुं मैं IAT से इंजीनियर हूं जब मैं IAT से इंजीनियर बना था हिसार से पूरे हिसार जिले से अकेला मेरा एडमिशन हुआ था एक बच्चे का उन दिनों में आज मेरे दिल्ली के एक-एक सरकारी स्कूल से चार-चार बच्चों के एडमिशन हो रहे हैं वहाँ पर और सबसे बड़ी खुशी यह है जब मैं आइटी में गया मेरी मेरे को मेरे देश देश ने बहुत कुछ दिया है भारत ने मुझे बहुत कुछ दिया है और मैं शुक्र गुजार हूं मेरे देश का आज मैं जो कुछ हो मेरे देश की वज़े से हूँ मैंने एक कसम खाई थी कि जितनी अच्छी शिक्षा मुझे मिली है ऐसी शिक्षा मैं कोशिश करूँ कि इस देश के हर गरीब बच्चे को मिलनी चाहिए आज मुझे बेहत खुशी है ये कहते हुए कि दिल्ली के एक एक बच्चे को मैंने वैसी शिक्षा मुहया करा दिया जब बच्चों से ग्यारा सो बच्चों से बात कर रहा था कि डॉक्टर और गरीबों के बच्चे मैंने बच्चे उस सेक्युरिटी गार्ण का बच्चा क्च लार आ जा रहा पन्सक्वी है है उसका बच्चा आईटी में जा रहा है उसकी रैंक आई 569 ओल इंडिया जेई का जो पेपर होता है उसकी रैंक आई 569 मैं जब आईटी में गया था मेरी रैंक आई थी 563 मुझे लगाया है यह तो मेरे बराबर आज दिल्ली के एक एक बच्चे को गरीब से गरीब बच्चे को रिक्षेवाले के बच्चे को मजदूर के बच्चे को सिक्योरिटी गाड के बच्चे को प्लंबर के बच्चे को कारपेंटर के बच्चे को मेरे जैसी शिक्षा मिल रही है जैसे शिक्षा मुझे मिली शानद अब आप सोच के देखो वो सिक्योरिटी गार्ड का बच्चा सिक्योरिटी गार्ड दस बारा हजार रुपे कमाता है उसके घर का खर्चा नहीं चलता अब वो बच्चा IIT में जाएगा IIT से अब जर्ण निकलेगा तो उसकी तंखा स्टार्टिंग तंखा उसकी दो-तिन जाएगा मैं पूरी तरह से कन्विंज डूं एक चीज जो इस देश को गरीबी से हटा सकती है देश जो गरीबी से दूर कर सकती है वो है शिक्षा अगर हम अपने बच्चों को अच्छी शिक्षा दे दें तो हमारा देश गरीब नहीं रहेगा हमारा देश अमरीका से भी दूसरा प्राइवेट स्कूलों ने लूट मार मचा रखी थी हमने आते ही सारे प्राइवेट स्कूलों का आडिट करवा दिया आपको जानके ता यहां नाम लेना ठीक नहीं है देश के बड़े बड़े स्कूल एक स्कूल उसका पता चला आडिट में 50 करोड रुपए के उ आप लोगों को लूट रहे हैं फीस पे फीस बढ़ा रहे हैं फलानी फीस धिमके और उसके अफडी कराते जा रहे हैं फडी कराते जा रहे हैं उसका एफडी कराते जा रहे हैं यह बहुत बड़ा गुना है जो भी स्कूल होते हैं वो पैसा इकठा नहीं कर सकते पैसा पैसे हमने पेरेंट्स को वापस कराई कभी नहीं हुआ भारत के इतियास में कि आपके बैंक में स्कूल से पैसे वापस आया हूं और उसके बाद और जारी कर दिया कि कोई भी अगरीवीज़ की फीज सरकार की पर्मिशन के बिना नहीं बढ़ाई जाएगी अगर आप फीज़व बढ़ाना चाते हो आपको डिस हमें बताना पढ़ेगा आपको साथ- आठ शाल से बहुत दो-चार स्कूल को छोड़के किसी ने फीज़ नहीं बढ़ा यह साथ साल से प्राइवेट स्कूल भी ठीक करने और वो नियत के वाल एक ही पार्टी कियाम आदमी पार्टी के और यह कोई कुछ नहीं करने वाले है इन लोगों ने बुरी तरह से जरूर चर मचा रखी है तो सर्थ नहीं इसालि चे रिल्गता बच्याइन का तो ऑब होजो सुवधा container बं लेने की जरूरत है आप जैसे लोगों से मदद लेंगे अकेले केजरीवाल या गुपाल इटालिया या इशुदान गड़वी या मनोज नहीं कर सकते गुजरात की साड़े छे करोड जनता को साथ लेके हम एक नया शिक्षा का पूरा सिस्टम तयार करेंगे एक यह हुआ कि NCRT की बुक्स बड़ी पुरानी है केवल NCRT की बुक्स पुरानी नहीं है सर हमारा पूरा का पूरा शिक्षा का सिस्टम जो हम पढ़ाते हैं बच्चों को वो पूरा गड़वड है यह हमने दिल्ली में यह पूरा सिस्टम हमारा एजुकेशन का कहां से आया थेंगरेज देखे गए थे मेश कॉले का शिस्टम है 1830s, 4830 में यह शिस्टम बनाया गया था अंगरेजों ने शिस्टम क्यों बनाया था negotiated अंगरेजों ने सिस्टम बनाया था ताकि हैं पर क्लर्क पैदा हों से यह टाक्नोप है वंकश्ष घाकर देश सह से सिस्टम खतम करके आजाद भारत के लिए एक नया शिक्षा का सिस्टम बनाना चाहिए था तो केवल इन से दिल्ली के अंदर इस पर हम काम कर रहे हैं जैसे मैं आपको एक उधारन देता हूँ आज हमारा कोई भी बच्चा ग्रेजुएशन करने के बाद नौकरी ढूंडता फिरता है नौकरी ढूंडता फिरता है बीए करने का आद बीए से करने का आद बीकॉम करने का आद लेल भी करने का आद नौकरी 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 हमें ऐसा system चाहिए कि नौकरी ढूंडने वाले नहीं हमें नौकरी देने वाले बच्चे तयार करने हैं डिल्ली के अंदर हमने शुरू किया है यह system 11 और आपको सुनके बड़ा interesting लगेगा 11 और 12 के बच्चों को हम लोगों ने business कराना शिखाना शुरू किया कि business कैसे करते हैं हमने बच्चों के दिमाग में कूट-कूट के भर दिया कि जब college से बाहर निकलोगे आपको नौकरी देने वाला बनना है नौकरी मांगने वाला नहीं बनना हर बच्चे को दिल्ली सरकार की तरफ से 11 और 12 में हम 2000 रुपे देते हैं हम उन बच्चों को कहते है अब ये 2000 रुपे इससे business करो आपको लगया का क्या भी कूफी है यार ये 2000 रुपे से business होता है क्या उसमें बच्चों को freedom होता है चार बच्चे आठ बच्चे दस बच्चे एक साथ मिलते हैं और टीम बनाते हैं और टीम बनाके जैसे पांच बच्चे मिले तो उनके 10,000 ड्रिंक बनाया कॉफी की तरह है कॉफी में कैफीन होती है इसमें कैफीन नहीं थी और उस ड्रिंक को उन्होंने facebook पे whatsapp पे भेजबेज के marketing की ड्रिंक बेच लिए बच्चों ने 10,000 रुपे से ड्रिंक बेच लिए अब ऐसी 11 और 12 क्लास के दिल्ली सरकार के बच्चों की 52,000 टीम बन चुकी हैं 52,000 टीम उसमें कोई 3 बच्चों की टीम कोई 4 बच्चों की टीम कोई 5 बच्चों की कोई 2 बच्चों की टीम 52,000 टीम इस फिर हमने इस देश के अमीर लोगों को बुलाया और इन बच्चों को कहा उनके सामने प्रेजेंटेशन करो और उनसे इंवेस्टमेंट मांगो तो जैसे ये वाली टीम थी ड्रिंक वाली टीम इन्होंने एक अमीर आदमी के सामने प्रेजेंटेशन किया बहुत अमीर अरब प ग्यारवी बारवी के बच्चे अरभपती के सामने प्रेजेंटेशन कर रहे हैं अंग्रेजी में सोच सकते हैं आप और उनके सामने प्रेजेंटेशन किया उस आदमी ने 19 लाख रुपए इन्वेस्ट किये इनकी टीम के अंदर 19 लाख रुपए देखे गया हो कि मैं आपके अंदर invest करता हूँ यह मेरी equity share है यह मेरे 19 लाक रुपए अब यह जितने बच्चे बारवी class से निकलेंगे college में जाएंगे एक भी बच्चा नौकरी मांगने वाला नहीं बनेगा नौकरी देने वाला बनेगा यह बदलाव करने हमारे बच्चे निकलते हैं college से school से क्या हम उनको देश भक्ती सिखाते हैं स्कूलों के अंदर नहीं सिखाते हैं क्या हम उने अच्छा इंसान बनना सिखाते हैं स्कूलों में नहीं सिखाते हैं यह अब हमने दिल्ली सरकार के स्कूलों में सिखाना चालू किया है happiness classes चालू किया है देश-भक्ती क्लासेश चालो की है बिजनस क्लासेश चालो की है यह पूरा content बदल रहे हैं education कि बच्चों को सिखाया क्या जाना चाहिए रटते रहते हैं रटते रहते हैं रटते रहते हैं और इतनी नौकरी नहीं मिलेगी बढ़ा हो गया मेरे में बड़ी मुश्किल से पास होता था कहते ही आपके ग्यारवी बारवी क्लास में जब मैंने बिजनस क्लासेश शुरू की मेरी सारी टेंशन खतम हो गई मुझे लगा नंबर जो मर जी आए धंदा तो करी लूँगा मैं अपना ब जरूरत है शिक्षा का एक भारतिय सिस्टम होना चाहिए एक में किसी ने पूछा कि सरकारी स्कूलों की हालत बहुत खराब है जबकि सरकार पतादें 30,000-34,000 करोड रुपया खर्च करती है सर वो पैसा सारा कहा जाता है ये मुझे कहने की जरूरत नहीं है इमानदार सरकार लेके आईए ये सारा पैसा आपके बच्चों के ऊपर खर्चोना चालू होगा किसी ने कहा कि फीस बहुत जादा है फीस कंट्रोल करेंगे सर आप बिल्कुल चिंता मत कीजिए दिल्ली में किया है दिल्ली में किसी से भी फोन करके पूछ लीजी आप दिल्ली में सज की निपती करेंगे चिंता मत कीजिए कि कॉमन एडमिशन कमीटी बारवी क्लास के बाद ये पूरा सिस्टम मुझे समझ नहीं आए अभी इशुदान भाई समझा तो रहे थे गुपाल जी समझा रहे थे ये मैं पूरा सिस्टम समझ के लेकिन आपके साथ बैठके जो भ इसरे देशों में क्यों जाते हैं बिल्कुल सही प्रशन है 75 साल हो गए आजाद हुए भारत को 75 साल कम नहीं होते हैं हमारे देश में दुनिया के बेस्ट इंजीनियर हैं बेस्ट डॉक्टर हैं बेस्ट फिर भी हमारा देश पीछे रह गया आज हमारे बच्चे बताओ हमारे देश को क्या हो गया आज हमारे बच्चे बाहर जा रहे हैं हमें ऐसा देश तयार करना हैं कि पूरी दुनिया से बच्चे यहां पढ़ने के लिए आए ना कि हमारे बच्चे वहां पढ़ने के लिए किसी ने कहा कि traffic sense वगेरा भी सिखाना चाहिए यह सब सिखा हम दिल्ली में शुरू कर दिया है सार हमने हमने जो happiness classes हम करते हैं उसमें बच्चों को moral value सिखाते हैं civic responsibility सिखाते हैं traffic sense सिखाते हैं योगा के बारे में किसी ने बात की दिल्ली में हमने यह जो मेरे उपर आरोप लगाते हैं के जरिवाल सब कुछ free करता है free करता है जनता है कि भले के लिए करता हूं बताओ मैं कौन सा घर ले जाता हूं अपने पैसे दिल्ली में हमने योगा की क्लासेज फ्री कर दिया है दिल्ली के हर पार्क में रोज सुबह और शाम को योगा की क्लासेज होती है फ्री में होती है हमने दिल्ली के योगा को टीचर्स को खुब सारे योगा टीचर्स तैयार किया हमने और वो yoga teachers आते हैं, कोई भी व्यक्ति आके yoga में free classes attend कर सकता है, सीख सकता है, रोज yoga कर सकता है, होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए, बताइए free yoga कराने की क्या गलत बात है, तो यहां पर भी yoga को बढ़ावा देंगे, गुजरात में भी देंगे, एक बहन ने कहा कि हम कूडा बी बिनने वाले बच्चे और आप, आप दोनों को हम main school के अंदर लेके आएंगे, अब कूडा बिनने वाले बच्चों को part time education नहीं मिलेगी, आपको जानके एक ताजूब होगा, दिल्ली के अंदर हम एक special school बना रहे हैं, आपने traffic light पे देखा होगा जब आप गाड़ी रोकते हो, और शीशा कोई आता है एक बच्चा और टक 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 करता है, शीशा नीचे करते हो एक भीख मांगने वाला बच्चा होता है, ये जितने बच्चे होते हैं इन में से बहुत सारे बच्चे smack लेते हैं रात को, इन में से बहुत सारे बच्चे गलत घरकोतों में पढ़ते ह इनके उपर कई सारी कोशिश है की गई लेकिन ये बच्चे मेंस्ट्रीम में नहीं आ पाए इनके लिए एक शांदार रेजिडेंशल स्कूल दिल्ली के अंदर बना रहे हैं जिसमें केवल और केवल इस तरह से सडकों के उपर भीख मांगने वाले बच्चों को एडिमिशन दिया जाएगा और उन्हें इस देश के लिए मेंस्ट्रीम में लाने की कोशिश दिया तो बहन को मैं कहना चाहता हूँ आपको में टीचर बनाएंगे स्कूलों के अंदर में टीचर बनाएंगे बहुत टीचरों की कमी है मैं गुजरात का सारा डेटा स्टेडी कर रहा था कई कई हजार टीचरों की निउक्ति करनी पड़ेगी बहुत कमी है आपको भी teacher बनाएंगे और उन बच्चों को school में लेके आएंगे उनको part time education अबनी में देगे यह सारे मैं बताईए अभी तक मैंने कोई राजनीती की बात करी आपके बच्चों की आपके बच्चों के भविश्य की बात करी मैंने गुजरात के बच्चों के भविषय की, देश के बच्चों के भविषय की बात करी मैं कौन सी गलत बात कर रहा हूं और यह सारे मेरे पीछे पड़े हुए कल कोई नेता कह रहा था केज़िवाल कमीना है केज़िवाल जूटा है केज़िवाल फ ray strengthen ये सारे ही कठे हो गए मेरे खिलाफ सारी पार्टियों वाले एक ही भाषा कॉंग्रेस वाले भी बीजेपी वाले सारे कह रहे हैं केजरी वाल फलाना है केजरी वाल धिमका है केजरी वाल मैं कह रहा हूं मैं आपके बच्चों के अच्छे स्कूल बना दूंगा ये कहते हैं के वोट बैंक नहीं चाहिए, मुझे शिक्षित भारत चाहिए, मुझे वोट बैंक नहीं चाहिए, मुझे एक सम्रिद भारत चाहिए, शक्तिशाली भारत चाहिए, उसके लिए मैं कांग कर रहा हूँ, ये सारे मेरे पीछे कठे, सारे हाथ धोके मेरे पीछे पड़े हैं ये सा तो अंत में मैं एक ही बात कहना चाहता हूं, आम आदमी पार्टी को लाओगे, आपके बच्चों का भविश्य बनेगा, हम आपके बच्चों के लिए स्कूल बनाएंगे, इनको वोट दोगे तो यही गुंडागर्दी चलती रहेगी, यही गंदी राजनीती चलती रहेगी, हम लोग आम लोग हैं, आप ही की तरह हैं, दस साल पहले तक इस देश में कोई नहीं जानता था कि केजरिवाल कौन है, एक आम सा आदमी, मैं भी आम जिंदगी जी रहा था, लेकिन चूंकि सब कुछ गड़बड था, हम अच्छे लोग नहीं आएंगे राजनीती में, तो राजनीती कैसे ठीक होगी, इसलिए हम आएंगे थे, अन्ना जी कहते थे, मुझे याद है, अन्ना जी कहते थे, केजरिवाल जी, अर्विंद ये कीचड है राजनीती, मैंने का अन्ना जी कीचड में खुदी उतरना पड़ेगा और खुदी जाडू से इसकी सफाई करनी प पैसा कहा है, हमारा पैसा नवनीत काका है, और जब तक नवनीत काका जैसे लोग इस देश के अंदर है, तक तब इमानदारी को इस देश से कोई नहीं अटा सकता दोस्तों, भारत मता की,